बारत और इंग्लेंड के बीच केले जा रहे चोथे टी-टी-टी मुकाबले में फिला अलेटिव इंडिया आगे बढ़ने का प्रयास कर रही है जी आपको बता दें कि बारत को यहां पर पहला जटका लगा रोहित शर्मा के रूप में रोहित शर्मा की विकेट निकाली चोथे ओवर में जोफरा आर्चर ने लेकिन उसके बाद जो होना था वो शायद इंग्लेंड की किसी भी खिलाडी ने नहीं सोचा था दरसल अगली ही गेंद पर यहां पर कप्तान विराट कोली ने अपनी जगे बेज दिया सूरी कुमार यादव जो की अभी अभी अपने करियर का अगास कर रहे हैं और आते ही पहले ही गेंद पर सूरी कुमार यादव ने अपने कप्तान को निराश नहीं किया और जड़ दिया गगंचुम्बी छक्का। अमूमन हम जोफरा आर्चर की शॉर्ट गेंद पर बड़ा शॉर्ट खेलते किसी भी बलेबास को नहीं देखते हैं लेकिन यहाँ पर सूरी कुमार यादव निडर अंदाज में बलेबासी कर रहे थे और एक बार फिर उन्होंने धाकर बलेबासी करके सभी का दिल जीत लिया यह एक ऐसे खिलाडी हैं जिने मौका काफी देर से मिला है और अब इस मौके का यह पूरा फाइदा उठाना चाहते हैं अब यह देखना होगा कि भारती टीम और ज़्यादा यहां से कितने रंस बनाती है पांच ओवर में भारत का स्कोर करी 35 रन हो चुका है और भारत की प हुआ